हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। मैं deled 3rd semester की संस्कृत की क्लास लेकर के आई हूँ, जिसमें आपके जो लास्ट टॉपिक बचा हुआ था आपका वाचन और साथ साथ आपकी शिक्षण अधिगम सामग्रियाँ, तो उनको कंप्लीट कर लेते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले वाचन से। वाचन क्या होता है? तो वाचन हम सभी जानते हैं क्या होता है, लिखी हुई बात को बोलकर पढ़ना, ठीक है। तो लिखित भाषा को देखकर पढ़ना वाचन कहलाता है। लेकिन एक कंडीशन और है कि जो बात हम पढ़ रहे हैं वो हमें समझ में भी आनी चाहिए। तो लिखित भाषा को देखकर पढ़ना व उसको समझना वाचन के अंतर्गत आता है। वाचन आपके दो प्रकार के होते हैं, पहला है आपका सस्वर वाचन और दूसरा होता है आपका मौन वाचन। तो आपका ये जो deled का सेमेस्टर है 3rd semester, इसमें आपसे जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो मोस्टली क्वेश्चन आपके सस्वर वाचन या सस्वर पठन के नाम से आए हुए हैं, तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। आगे बढ़ते हैं, सस्वर वाचन क्या होता है? तो सस्वर यानी कि स्वर के सहित। सस्वर वाचन का अर्थ होता है कि स्वर के साथ वाचन करना। छात्रों के द्वारा उचित लय के अनुसार शुद्ध स्वर में किया जाने वाला वाचन सस्वर वाचन कहलाता है। इस वाचन के द्वारा वंदना, श्लोक आदि को कंठस्थ किया जाता है। बच्चों से बुलवाते हैं ना, पहाड़े भी याद करवाने हो तो भी सस्वर वाचन के तहत करवाते हैं। स्कूल की वंदना हो गई या कोई श्लोक याद करवाना है तो वो भी, कविता भी यहाँ तक कि हम सस्वर वाचन के तहत ही याद करवाते हैं। हिंदी में कविता शिक्षण होता है ना, यानी कि वहाँ पर कविता को भी सस्वर वाचन बोल बोल के पढ़वाना। सस्वर वाचन आपका दो प्रकार से होता है, कौन कौन सा होता है? पहला है आपका आदर्श वाचन और दूसरा है आपका अनुकरण वाचन। आदर्श वाचन की बात करें तो आदर्श वाचन वह वाचन होता है जो शिक्षक के द्वारा किया जाता है। अनुकरण वाचन वो वाचन होगा जो बच्चे शिक्षक के वाचन के बाद करेंगे, ठीक है। तो आदर्श वाचन में क्या होता है, शिक्षक द्वारा किए जाने वाले वाचन को आदर्श वाचन कहते हैं, क्योंकि यह वाचन बालक हेतु आदर्श रूप में प्रस्तुत होता है। शिक्षक के वाचन में यदि कोई त्रुटि नहीं है तथा शिक्षक ने वाचन के सभी घटकों को ध्यान में रखते हुए वाचन किया है, तभी वह वाचन आदर्श वाचन कहलाएगा। जैसे श्लोक पढ़ रहा है कोई शिक्षक तो वहाँ पर जो उचित लय है उसका ध्यान रखे। कहानी पढ़ रहा है कोई तो कहानी जैसे वहाँ पे होना चाहिए उतार चढ़ाव, कविता या पद्य कुछ पढ़ रहा है तो पद्य जैसा होना चाहिए, ठीक है। संस्कृत में भी सेम आपका यही है, जैसे हिंदी में आपने पढ़े हैं कविताएँ या पद्य आते हैं, वैसे संस्कृत में आपके श्लोक होते हैं, ठीक है। तो जब आप श्लोक पढ़ रहे हैं या आप संस्कृत की कोई कहानी को पढ़ रहे हैं तो वहाँ पर जो उसके बोलने का ढंग है वो आपका कैसा होना चाहिए, जो भी घटक है जैसे उतार चढ़ाव जहाँ पर लेना है, जहाँ लय का प्रयोग करना है, वहाँ उन सभी को ध्यान में रखते हुए वाचन करना चाहिए और साथ साथ शुद्ध उच्चारण व स्पष्ट होना चाहिए, जिससे कि बच्चों को सुनाई दे सही सही, क्योंकि वाचन जो आप करेंगे वही बच्चे भी करेंगे, अनुकरण करेंगे ना आपका, और अगर आप गलत बोलेंगे तो बच्चे भी गलत ही पढ़ेंगे या बोलेंगे। इसीलिए शिक्षक को चाहिए कि वो शुद्ध और स्पष्ट स्वर में वाचन करे।
तभी वो वाचन आपका आदर्श वाचन कहलाएगा। नेक्स्ट है आपका अनुकरण वाचन। तो अनुकरण वाचन वह वाचन होता है जो छात्रों के द्वारा किया जाता है। छात्र ये वाचन शिक्षक के आदर्श वाचन के बाद में करते हैं, इसीलिए इसको अनुकरण वाचन कहते हैं। अनुकरण मीन्स क्या होता है? नकल करना, जैसा शिक्षक ने बोला है सेम वैसे ही बोलना है। अब अनुकरण जो वाचन होता है वो आपका दो प्रकार का होता है। पहला है आपका व्यक्तिगत वाचन और दूसरा है आपका सामूहिक वाचन। व्यक्तिगत वाचन का मतलब है एक एक, ठीक है, पर्सनली किसी एक बच्चे से ही बुलवाना, और सामूहिक यानी कि आपने जो बोला उसके बाद पूरी क्लास उसको रिपीट कर रही है, तो वो आपका आ जाएगा सामूहिक वाचन में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आपका सस्वर वाचन का उपयोग क्या है, ये उद्देश्य क्या है, ये क्वेश्चन आपका दो तीन बार पूछा गया है। कभी उद्देश्य के नाम से आ जाता है, कभी उपयोग के नाम से, कभी महत्व के नाम से। तो उद्देश्य आए चाहे महत्व आए चाहे उपयोग आए, ये चार पांच पॉइंट याद कर लो, इन सभी को लिख देना। पहला उद्देश्य क्या है कि विषय वस्तु को पढ़कर अर्थ व भाव ग्रहण करने की योग्यता को विकसित करना। दूसरा उद्देश्य क्या है कि आत्मविश्वास को जागृत करना। बहुत सारे बच्चे होते हैं ना, हिचकिचाते हैं, जैसे हमने मान लीजिए उनको खड़ा कर दिया और उनसे कहा कि आप बुक पढ़िए, तो बहुत से बच्चे क्या हिचकिचा रहे हैं, बोल नहीं पा रहे हैं या शुद्ध उच्चारण नहीं कर पा रहे हैं। तो अगर हम सस्वर वाचन कराएंगे तो इससे क्या है, एक एक बच्चे से अगर मान लो एक एक पैराग्राफ भी पढ़वाया जा रहा है तो बच्चे को क्या है, जो उसका हेजिटेशन है वो दूर हो जाएगी, साथ साथ जो वो मतलब अशुद्ध उच्चारण जो करता था वो चीज़ भी उसकी दूर होगी और बच्चे में आत्मविश्वास आया कि हाँ हम पढ़ सकते हैं। बहुत से बच्चों में डर रहता ना कि हमको बुक पढ़नी नहीं आती, कहीं मैम हमें खड़ा ना कर दें या सर हमें खड़ा ना कर दें, तो वही है कि बच्चों में ये सारी चीज़ें दूर होंगी, आत्मविश्वास जागृत होगा, वही पॉइंट है। नेक्स्ट है भाषा प्रवाह व स्पष्टता विकसित होगी। पहले बच्चा क्या है अटक अटक के पढ़ता है ना, रुक रुक के, तोड़ तोड़ के, स्टार्टिंग में बच्चा पढ़ तो पाता नहीं है तो तोड़ तोड़ के पढ़ता है, लेकिन धीरे धीरे जब वो अभ्यास करने लगेगा, सस्वर वाचन करने लगेगा, तो उसके जो पढ़ने का जो लय होगी, उतार चढ़ाव होंगे, वो एकदम स्पष्ट आने लगेंगे और भाषा प्रवाह आ जाएगा, यानी कि उस चीज़ को वो पैराग्राफ को एकदम अच्छे से पढ़ लेगा, वरना रुक रुक के पढ़ेगा वो। अगला है आपका छात्रों की झिझक दूर हो जाना, तो वो मैंने आपको बता दिया, आत्म आत्मविश्वास आ जाएगा तो बच्चों का हेजिटेशन अपने आप ही दूर हो, जा, हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका फिफ्थ पॉइंट, बालकों में शब्दोच्चारण को शुद्ध करना, ठीक है। बहुत से शब्द ऐसे होते हैं बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं और ख़ासकर संस्कृत के जो शब्द हैं वो बहुत से लोग नहीं पढ़ पाते हैं, तो अगर संस्कृत का सस्वर वाचन कराया जाएगा तो वहाँ पर बच्चे जो उच्चारण है उसको स्पष्ट रूप से कर पाएंगे। सिक्स से आपका शब्द भंडार में वृद्धि करना। तो ये सब आपके सस्वर वाचन के उद्देश्य हैं, इनको अच्छे से तैयार कर लो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, दो तीन बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आपका मौन वाचन क्या होता है, तो मौन वाचन क्या है आपका, लिखित सामग्री को मन ही मन बिना स्वर किए चुपचाप पढ़ना आपका मौन वाचन कहलाता है, जैसा कि हम लोग करते हैं, ठीक है। बड़े बच्चे सभी मौन वाचन ही करते हैं, मन मन में पढ़ते हैं, है ना। और क्या है, रिवीजन खासकर जब हम कर रहे होते हैं तब भी हम मौन वाचन ही करते हैं। मौन वाचन में क्या होता है, समय की बचत हो जाती है, ठीक है।
और आपका ये जो मौन वाचन है ये दो प्रकार का होता है। पहला होता है द्रुत वाचन और दूसरा होता है गंभीर या मौन वाचन। द्रुत वाचन का मतलब है जल्दी जल्दी पढ़ना। जैसे कि हमारे सामने जब अनसीन पैसेज आती है ना तो वहाँ पर हम एक एक लाइन नहीं पढ़ते, द्रुत वाचन जल्दी जल्दी किया और एकदम आंसर ढूँढने लगे, ठीक है। तो द्रुत वाचन का मतलब है जल्दी जल्दी से पढ़ना और उसका अर्थ समझ लेना फटाफट से। गंभीर वाचन में क्या है, हमें जब उसका कोई निष्कर्ष निकालना है बहुत अच्छे से, तब वहाँ पर हम रुक रुक के एक एक लाइन का अर्थ ग्रहण करते हुए पढ़ते हैं, तब वहाँ पर आ, आपका गंभीर मौन वाचन होता है। नेक्स्ट है आपका मौन वाचन का उद्देश्य। तो पहला उद्देश्य तर्क, कल्पना, चिंतन शक्ति का विकास करना। नेक्स्ट है स्वाध्याय को प्रेरित करना। मौन वाचन में अक्सर क्या होता है कि बच्चा सेल्फ स्टडी के लिए वो हो जाए, तो यहाँ पर क्या है, स्वाध्याय को प्रेरित करना। अगला पॉइंट है शब्द भंडार में वृद्धि करना। और नेक्स्ट है आपका अर्थ ग्रहण करने की क्षमता का विकास करना, ठीक है। खुद से पढ़ेगा और खुद से अर्थ या मीनिंग निकालना वो सीखता जाएगा। बात करते हैं लेखन की, तो लेखन भी आपके में दिया गया था। लेखन का अर्थ होता है लिखना, ठीक है। लेखन अभ्यास कैसे कराते हैं, तो लेखन अभ्यास में आपकी तीन चीज़ें आती हैं, सुलेख, अनुलेख और श्रुतलेख। सुलेख का मतलब क्या है, सुंदर लिखना। अनुलेख का मतलब क्या है, नकल करते हुए लिखना, ठीक है। जैसे कि बच्चों की होती है ना बुक्स आती हैं, उसमें अनुलेखन के लिए दिया जाता है। और श्रुतलेख का मतलब होता है बोल बोल कर, यानी कि किसी ने बोला और दूसरे ने लिखा, एक तरीके से आप बोल सकते हो क्या, इमला, यानी कि डिक्टेशन, ठीक है। तो सुलेख में क्या है, सुलेख का अर्थ होता है सुंदर लिखना या लेखन में सुंदरता और आकर्षकता का होना महत्वपूर्ण माना जाता है। जैसा कि आपसे सभी कहते भी होंगे, टेंथ हो चाहे ट्वेल्थ हो, कोई भी आप एग्ज़ाम टीचिंग का दे, मतलब टीचिंग का कह रही हूँ, कोई भी आप एग्ज़ाम दे रहे हैं उसमें क्या है, राइटिंग अच्छी होनी चाहिए, जिससे जो एग्जामिनर चेक करेगा वो मार्क्स थोड़े से अच्छे दे देता है। बोला जाता है ना, क्यों बोला जाता है, अगर आप स्पष्ट लिखेंगे, सुंदर लिखेंगे तो जो, जो भी आपकी कॉपी चेक कर रहा होगा उस पर एक प्रभाव पड़ेगा अच्छा सा, तो वो आपको जहाँ मार्क्स एक दे रहा होगा वहाँ पर आपका दो कर देगा, ठीक है, या डेढ़ कर देगा। तो जब आपकी राइटिंग अच्छा इफेक्ट डालेगी तो जो एग्जामिनर चेक कर रहा है कॉपी वो आपको मार्क्स भी अच्छे देते हुए जाएगा। इसीलिए सुलेख का जो आपका लेखन है उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। नेक्स्ट अनुलेख की बात करें, अनुलेख वह लेख होता है जिसे छात्र किसी पुस्तक आदि से देखकर लिखते हैं। इससे क्या होता है, जो भी वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ होती धीरे धीरे वो आपकी दूर होने लगती हैं। अगला है आपका श्रुतलेख। श्रुतलेख का अर्थ क्या है, सुनकर लिखना, कोई बोलेगा और फिर बच्चा लिखेगा। जैसे शिक्षक जो बोलते हैं छात्र उस चीज़ को सुनकर स्वयं लिखते हैं, वही आपका श्रुतलेख के अंतर्गत आता है, इसको इमला बोलते हैं। और इसमें क्या है, बच्चे की अनेक ज्ञानेंद्रियां सक्रिय रहती हैं, ठीक है, सुन भी रहा है, लिख भी रहा है, देख भी रहा है, ठीक है, तो बहुत सारी ज्ञानेंद्रियां सक्रिय हैं उसकी। तो श्रुतलेख बच्चों को बोला भी जाता है डिक्टेशन में, जिसमें क्या है उनकी वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ दूर हो जाती हैं, वो शाह और सा में अंतर करना सीख जाते हैं, ऐसे ही वा और बा में अंतर उन्हें समझ में आने लगता है श्रुतलेख से, ठीक है।
चलो, लेखन में तो इतना हो गया। अगर वाचन की बात करें तो वाचन में सस्वर वाचन जब कराएंगे तो बच्चे की ये अशुद्धियाँ दूर होंगी, ठीक है। मौन वाचन से ये अशुद्धियाँ दूर नहीं होती हैं, सस्वर वाचन से ही दूर होंगी, ठीक। तो आज इतना ही रखते हैं, बाकी शिक्षण अधिगम सामग्री का जो बचा हुआ है आपका वो मैं या तो आज करा दूंगी, नहीं तो कल करा दूंगी, ठीक है। आपका संस्कृत कंप्लीट हो गई है, बस एक टॉपिक जो बचा है शिक्षण अधिगम सामग्री, वो मैं आपका कल या फिर आज करा दूंगी, परेशान नहीं होना है। और अगर मैं आपसे कहती हूँ कि मैं आपका बाद में करा दूंगी, इसका मतलब क्या है कि मैं छुड़वाऊंगी नहीं, करवाऊंगी। अगर मैंने कहा है तो मैं ज़रूर करवाऊंगी, परेशान मत हुआ करो, ठीक है। तो शिक्षण अधिगम सामग्री का टॉपिक आपका या तो आज रात तक आपको क्लास मिल जाएगी, नहीं तो कल आपको पक्का मिल ही जाएगी। तो जैसा कि मैंने कहा था तीस तक आपका कंप्लीट हो जाएगा, तो मैं कोशिश कर रही हूँ, आज तीस है, थोड़ा सा विज्ञान में बचा हुआ है आपका, वो भी जल्दी हो जाएगा, परेशान नहीं होना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.